नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ शिवानी। हमारे देश में शादी एक ऐसी प्रथा है जो काफ़ी समय से चली आ रही है और कहीं ना कहीं ये एक प्रथा सभी के ज़िंदगी में काफ़ी महत्व भी रखता है। आपको बता दें कि हमारे देश में जहां शादियां होती हैं वहीं शादियों के कई मायने भी हैं। जहां बेटी शादी करने के बाद अपने ससुराल जाती है और कहीं ना कहीं माँ-बाप अपनी एक जिम्मेदारी भी पूरा कर देते हैं, लेकिन आज के समय की अगर हम बात करें तो शादी एक मजाक बन के रह गई है, या फिर ये कहें कि राह चलते कोई भी किसी से शादी कर लेता है और ठीक कुछ दिनों बाद ही वो शादी टूट भी जाती है। तो ये कहा जा सकता है कि आज के समय में शादी सिर्फ एक नाम की शादी बनकर रह गई है। एक ऐसा ही मामला सामने आया है। आपको बता दें कि bhojpuri एक्ट्रेस नेहा बंसल इन दिनों अपनी पर्सनल लाइफ के काफी बुरे दौर से गुजर रही हैं। इस बात की जानकारी उन्होंने खुद सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर करते हुए दी है। इस वीडियो में नेहा बुरी तरह से रोती हुई दिखाई दे रही हैं और साथ ही ये भी कह रही हैं कि उनके पति शादी के बाद उन्हें बहुत परेशान करते हैं। नेहा की माने तो उनके माता-पिता नहीं हैं। ऐसे में अगर मोदी जी और देश में कोई उनकी उम्मीद नहीं करेगा, आपको बता दें कि नेहा ने खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से गुहार लगाई है न्याय की, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि वो आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाएंगी अगर सरकार ने उनके लिए कुछ नहीं किया। आइए सबसे पहले सुनाते हैं कि क्या कुछ कहा नेहा ने और किस तरह वो इस वीडियो में रोते हुए मदद की गुहार लगा रही हैं।
प्लीज मेरी कोई मदद करो। मैं तीन दिन से बिना नहाए बिना खाए पुलिस के चक्कर काट रही हूँ, कोई मुझे हेल्प नहीं कर रहा है। मोदी जी प्लीज मेरी मदद करो। मेरा पति अमेरिका का नागरिक है, उसने छह महीने पहले मुझसे शादी की। मेरे माँ बाप नहीं है, इसलिए मैंने अपना घर बेच के उससे शादी का खर्चा दिया, सब किया। छह महीने में उसने अपनी कोई जिम्मेदारी नहीं उठाई और अब मेरे घर में देखो तोड़ फोड़ करके भाग गया और बोलता है मैं अमेरिका का नागरिक हूँ, तेरा मोदी तेरा इंडिया का कानून मेरा कुछ नहीं उखाड़ सकता। बोलता है नहीं रुकूंगा साथ में, नहीं लेके जाऊंगा, देखता हूँ तेरी इंडियन गवर्नमेंट मेरा क्या उखाड़ लेगी। क्या मेरी गलती इतनी है कि मैं हिंदुस्तान में पैदा हुई? क्या हिंदुस्तान अमेरिका से इतना डरता है कि कोई भी आके हिंदुस्तान की बेटी को नोच के चला जाएगा और कानून मेरे लिए कुछ नहीं कर सकता? प्लीज मेरी मदद करो। क्या हिंदुस्तान में पैदा होना गुनाह है कि हमारा कानून हमारे लिए कुछ भी नहीं कर सकता? प्लीज मेरे पति को वहां पे जाने से रोको, वो भाग जाएगा तो फिर कभी वापस नहीं आएगा। उसकी बहन, उसकी मम्मी, उसके जीजा उसे मुझसे दूर करने में लगे हैं। प्लीज कोई मेरी मदद करो। क्या मेरे हिंदुस्तानी भाई बहन मेरी मदद नहीं करेंगे? क्या हमारा हिंदुस्तान इतना डरता है अमेरिका से कि कोई भी आके मेरे साथ खेल के चला जाएगा और हमारी गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती?
प्लीज़ मेरी मदद करो। वो भाग गया तो मेरे पास तो मरने के सिवाय कोई रास्ता नहीं बचेगा। आज तक अपने घर पर लेकर नहीं गया। बोलता है, वहाँ पे चोल है, वहाँ पे ऐसा है, वहाँ पे वैसा है। जब मेरी शादी हुई तो अपने घर का पूरा सामान बेच दिया, बोलता है, नया लेके आओ यहाँ पे रखने के लिए। अब यहाँ पे देखो पूरा खून खराबा करके चला गया। अब डर से सामने भी नहीं आ रहा, उसकी बहन उसे सामने भी नहीं आने दे रही। चार दिन के बाद मेरा पहला करवा चौथ है, शादी की चूड़ियां भी नहीं उतरी अभी तक मेरे। प्लीज़ कोई मेरे पति को वापस ला दो, उसे भागने से रोको। मोदी जी मेरे लिए कुछ करो।
वायरल फेसबुक वीडियो में नेहा रोते हुए शादी के बाद बदतर हुई अपनी लाइफ के बारे में बता रही हैं। उनके पति अमेरिका के हैं और उन्होंने नेहा को शादी के कुछ ही महीनों के भीतर छोड़ भी दिया। इसके साथ ही इस वीडियो के जरिए नेहा PM मोदी से मदद की गुहार लगा रही हैं। वीडियो में आप सुना, आपने सुना भी कि नेहा ये कह रही हैं कि उनके पति ने उनके साथ मारपीट की है। नेहा का कहना है कि उनके माता पिता नहीं है और ऐसे में शादी के लिए उन्होंने सब कुछ बेच दिया है, लेकिन उनके पति कभी उसे अपने घर लेकर नहीं गए और उसके साथ आपको बता दें कि जिस तरह से नेहा का आरोप है कि उनके साथ लगातार छह महीने से वो खिलवाड़ करते रहे। शादी सिर्फ एक नाम की और मजाक की बन के रह गई। वहीं अब नेहा का पति ये कह रहा है कि वो अमेरिका का नागरिक है और PM मोदी और भारत के कानून उससे डर, उसका भारत के कानून से नेहा के पति को किसी भी बात का डर नहीं है। वीडियो में रोते हुए नेहा ये कह रही है कि मेरी म-, कोई मदद करे, तीन दिन से बिना खाए पिए पुलिस के चक्कर काट रही हूँ, मोदी जी प्लीज मेरी मदद करो। मेरा पति अमेरिकन नागरिक है और उसने छह महीने पहले मुझसे शादी की थी। मेरे माँ बाप नहीं है, मैंने सब कुछ बेचकर शादी का खर्चा दिया, लेकिन मेरा पति इन छह महीनों में भी अपनी जिम्मेदारी नहीं उठाई और आज मेरे घर में तोड़फोड़ कर भाग गया। आपको बता दें कि जिस तरह से भोजपुरी एक्ट्रेस ने शादी की थी पिछले छह महीने से, जिस तरह से उन्होंने बताया कि उनकी जिंदगी किस कठिन पड़ाव से गुजर रही है, साफ तौर पे कहा जा सकता है कि हमारे देश में जहां एक तरफ सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे लगाते नजर आ रही है, उसमें कहीं ना कहीं अगर हम देखें, चाहे भोजपुरी एक्ट्रेस हो या फिर आम लड़कियां, कहीं ना कहीं शादी के मसलों से झूलती हुई नजर आ रही हैं। अब देखना यह है कि भोजपुरी एक्ट्रेस के इस वायरल वीडियो के बाद क्या सरकार उनकी मदद कर पाती है, क्या उनके पति पर क्या कोई कानूनी कार्रवाई की जाती है या फिर नहीं। फिलहाल इतना ही। ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों से रूबरू होने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।